नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में वेदांता स्टॉक को डिस्कस करेंगे जिसमें एक बड़ी अपडेट आती हुई दिखी है। इस समय प्रमोटर ने कुछ स्टेक को इस स्टॉक में सेल करा। उसके बाद क्या न्यूज आई कि ये स्टेक जो है वो जीक्यूजी पार्टनर के द्वारा खरीदा गया। इवन जो भसीन जी हैं उन्होंने भी कहा है कि जब आ, सबसे बड़े वेल्थ क्रिएटर इस साल के अमित जैन जो कि जीक्यूजी के फाउंडर हैं वो रहे हैं जिन्होंने वेदांता को पिक करा है, जो अभी बच्चा है बड़ा ट्रेंड दिखाएगा। इसको लेकर के बहुत सारे उन्होंने बातें कही और वेदांता को टॉप लिस्ट पे रखा। लेकिन जीक्यूजी अमित जैन के तरफ से एक बड़ी बातें सामने आई। Amused our name comes up in every deal, GQG Rajeev Jain says didn't buy single Vedanta share. उन्होंने क्या कहा, वेदांता के कुछ भी शेयर बाइंग नहीं करें। About 2.6% of Vedanta total equity 9.41 crore share जो है वो लास्ट डील हुई थी 2600 करोड़। प्रमोटर एंटिटी जो है 1.8% लगभग 1700 करोड़ के शेयर फिनसाइडर इंटरनेशनल ने बेचा था, जिसको लेकर के जैन जी ने जो है वो कहा है कि ये स्पेकुलेशन वाला कंटेंट है और कंस्टेंट है इन्वॉल्वमेंट इन। उन्होंने कहा इंडिया के अंदर कोई भी ऐसा ब्लॉक डील नहीं हुआ है जिसमें आ, हमने कोई बड़ा डील लिया है, ऐसा उन्होंने कहा है। तो क्या ये एक शेयर होल्डर के लिए झटका है? क्या बड़ी गिरावट दिखेगी? I don't think so. ऐसा कुछ भी न्यूज या बड़ा ट्रेंड नहीं दिखेगा। रिसेंट की जो डिलीवरी है वो स्ट्रॉन्ग दिख रही है, जो टेक्निकल ट्रेंड है वो थोड़ा वीक है। वीक है, वीक क्यों है? क्योंकि सेक्टर के कंपैरेटिवली अंडर परफॉर्म है। आज का वॉल्यूम वन करोड़ का रहा था। हिस्टोरिकल डाटा को देखेंगे तो one crore is not a common volume, एक हायर वॉल्यूम रहे थे जहां प्रमोटर ने स्टेक सेल करा था और उसके बाद से कॉमनली वन करोड़ का वॉल्यूम दिख रहा है। अब चार्ट को देखें तो चार्ट जो इस समय है वो है हायर हाई हायर लो का। ये chart higher high higher low का है। आरएसआई अराउंड 55 है। एक बड़ा ब्रेकआउट 290 के ऊपर दिखेगा, ध्यान देंगे 290 के ऊपर ध्यान देंगे, जहां 340, 420 और 500 जैसा लेवल दिखेगा। क्योंकि मेटल सेक्टर का सबसे बड़ा कंज्यूमर कंज्यूमर जो है वो चाइना है। चाइना का बाजार और बॉटम आउट होते दिख रहा है, तो बड़ी गिरावट मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। मुझे लगता है कि 250 से 70 के बीच में धीरे धीरे एक्युमुलेट करें। आप चाहें तो टू।